तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं UP triple S C Mandi Parishad के previous year question paper को, जो कि दोस्तों आप लोगों का तीस मई 30 मई 2019 को ये पेपर कंडक्ट हुआ था शिफ्ट वन में। कब? शिफ्ट वन में ये पेपर कंडक्ट हुआ था, जिसका पेपर कोड है दोस्तों CB. ठीक है, तो इस क्वेश्चन पेपर को हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके देखते हैं क्वेश्चन को। तो मैं बता दूं दोस्तों, जो ये पेपर हुआ था इसमें टोटल 200 क्वेश्चन आए हुए थे। ठीक है, 50 सामान्य बुद्धि परीक्षण मतलब कि रीजनिंग से, और 50 सामान्य ज्ञान मतलब कि जीके, और 50 जो है जीएस से मतलब जनरल साइंस से, और उसमें मैथ भी थे। ठीक है, और 50 जो है सामान्य हिंदी से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो हम लोग पहले सामान्य हिंदी जो 50 क्वेश्चन पूछे गए थे उसको सॉल्व करेंगे, उसके बाद से जीके को सॉल्व करेंगे, फिर से रीजनिंग को, उसके बाद से जीएस को सॉल्व करेंगे हम लोग। ठीक है, तो चलिए एक एक कर, करके देखते हैं पहले हिंदी के क्वेश्चन को। तो ये रहा दोस्तों आप लोगों का हिंदी सेक्शन से 50 क्वेश्चन। ठीक है, तो चलिए एक एक करके देखते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन जो पूछा गया था वो था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो शुद्ध वाक्य का सबसे अच्छा विकल्प है। ठीक है, तो इसमें से चार ऑप्शन थे, उसमें आप लोगों को खोजना था कि मतलब कौन सा शुद्ध वाक्य है। ठीक है, तो पहला दिया था हम आपसे कहा था, हमने आपसे कहा था, हमने आपसे कहा था और हम आपसे कहे थे। ठीक है, तो इसमें जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हमने आपसे कहा था। ठीक है, ये शुद्ध वाक्य हो जाएगा। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट पूछा गया था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो शुद्ध वाक्य का, ये भी शुद्ध वाक्य पहचानना है। ठीक है, इसमें से कौन सा शुद्ध वाक्य है। ठीक है, तो यहाँ पर पहला दिया था वहाँ दिल्ली अवश्य ही आएगा, दिल्ली अवश्य आएगा वह, ठीक है, और वह दिल्ली अवश्य आएगा, वह दिल्ली आवश्यक आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर यहाँ पर भी जो ऑप्शन नंबर सी है यही करेक्ट हो जाएगा, वह दिल्ली अवश्य आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये शुद्ध वाक्य हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी शुद्ध वाक्य से ही था। ठीक है, तो चार ऑप्शन थे यहाँ पर। पहला था एक कविताओं की पुस्तक मुझे दीजिए, एक कविता की एक पुस्तक मुझे दें, कविताओं की एक पुस्तक मुझे दीजिए और कविता की एक पुस्तक मुझे दे दो। तो यहाँ पर भी दोस्तों जो ऑप्शन नंबर सी है यही करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, शुद्ध वाक्य हो जाएगा option number C. Okay, next देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो शुद्ध वाक्य का सबसे अच्छा विकल्प है। ठीक है, तो यहाँ पर मुझे केवल चार रोटियाँ मात्रा दीजिए, मुझे केवल चार रोटियाँ दो, मुझे चार रोटियाँ केवल मात्रा दीजिए, मुझे केवल चार रोटियाँ दीजिए। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है वो शुद्ध वाक्य है, यहाँ पर दिख रहा है। ठीक है, मुझे केवल चार रोटियाँ दीजिए, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से दिए गए वाक्य का सही काल वाला विकल्प पहचानिए। दीपा पौधों को पानी दे रही थी, थी है तो उसका मतलब पास्ट टेंस मतलब कि भूतकाल हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा भूतकाल होगा वो पूछा है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन थे, अपूर्ण भूतकाल, आसन्न भूतकाल, पूर्ण भूतकाल और संदिग्ध भूतकाल। तो ये हो जाएगा दोस्तों कौन सा भूतकाल हो जाएगा, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अपूर्ण भूतकाल ये हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था, उसके बाद से नेक्स्ट था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो पक्ष के भेद का सही विकल्प हो, ठीक है। तो यहाँ पर दिया गया है दीपा लगातार पढ़ाई करती थी इसलिए कक्षा में प्रथम आई, ठीक है। तो ये कौन सा पक्ष हो जाएगा? तो ये हो जाएगा दोस्तों अभ्यास द्योतक पक्ष, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो रेखांकित शब्द के आधार पर पुरुषवाचक सर्वनाम के भेद का सही विकल्प है। वह कल मुझसे मिलने आएगी, तो वह क्या हो जाएगा? संबंधवाचक सर्वनाम, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुषवाचक या उत्तम पुरुष। तो वह जो है वो हो जाएगा आप लोगों का यहाँ पर अन्य पुरुषवाचक, ठीक है। अन्य पुरुषवाचक ये हो जाएगा, वह कल मुझसे मिलने आई में वह जो है वो अन्य पुरुषवाचक हो जाएगा। ओके, तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो वृत्ति के सही भेद का विकल्प है। यदि सारा सामान मिल गया जो भोजन अच्छा बनेगा, जो नहीं यहाँ पर तो होना चाहिए, ठीक है, तो भोजन अच्छा बनेगा। तो यहाँ पर दोस्तों क्या दर्शा रहा है ये वाक्य, ठीक है। तो यहाँ पर दिया है चार ऑप्शन, संदेहार्थ, संकेतार्थ, संभावनार्थ और निश्चयार्थ, ठीक है। तो यहाँ पर संकेत दर्शा रहा है, ठीक है, संकेत कर रहा है कि यदि सारा सामान मिल गया हो तो भोजन अच्छा बनेगा। तो यहाँ पर संकेत बता रहा है, ठीक है, संकेत कर रहा है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का संकेतार्थ जो है ऑप्शन वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो सही वाक्य भेद का विकल्प है। तो यहाँ पर दिया गया था, माँ ने कहा था कि उन्हें बाजार जाना चाहिए, ठीक है। तो ये मिश्र वाक्य होगा, संयुक्त वाक्य होगा, निषेधवाचक वाक्य होगा या संकेतवाचक वाक्य होगा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मिश्र वाक्य, ठीक है। तो ये मिश्र वाक्य हो जाएगा एक सौ उनसठ का, ठीक है। तो उसके बाद से देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, यहाँ पर दिया गया था किसी की कही हुई बात को स्पष्ट करने के लिए वाक्य के अंत में किस चिन्ह का प्रयोग करते हैं, लोप, लाघव, रेखांकन या विवरण, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, विवरण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए मुहावरे का सही अर्थ वाला विकल्प है। तो यहाँ पर मुहावरा दिया है, इसका अर्थ बताना है, ठीक है। तो मूंग की दाल खाने वाला को इसका मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो पहला है सोच समझ कर काम करने वाला, सीधा साधा व्यक्ति, कमजोर या सुंदर होना। तो जो मूंग की दाल खाने वाला व्यक्ति है उसका अर्थ हो जाएगा सीधा साधा व्यक्ति, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प ये भी मुहावरे का अर्थ बताना है। तो यहाँ पर मुहावरा जो है वो है शहद लगाकर चाटना, ठीक है। तो शहद लगाकर चाटने का जो अर्थ हो जाएगा सही, तो यहाँ पर चार ऑप्शन थे, किसी चीज़ को व्यर्थ लेकर बैठे रहना, कीमती होना, पसंदीदा होना, बढ़ा चढ़ा कर कहना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सही अर्थ वो हो जाएगा किसी चीज़ को व्यर्थ लेकर बैठे रहना, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित प्रश्न में ये भी मुहावरे का ही अर्थ बताना है। तो यहाँ पर मुहावरा कौन सा है? हिसाब बैठना, ठीक है, हिसाब बैठना। तो चार ऑप्शन थे, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर था, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो दी गई लोकोक्तियों का सही अर्थ वाला विकल्प है, ठीक है। तो क्या है, तो यहाँ पर दिया गया है प्रभुता पाई काहू मद नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों, शक्ति पाने पर व्यक्ति अभिमानी हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था, ठीक है। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था, यहाँ पे दिया गया था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो दिए गए वाक्य के अंग्रेजी अनुवाद का, मतलब कि यहाँ पर हिंदी में कोई चीज़ दे दिया गया है वाक्य, उसको अंग्रेजी में अनुवाद करना है, ठीक है। तो क्या दिया है, कौन सा वाक्य, तो यहाँ पर दिया गया है विद्यार्थियों को चाहिए कि पहले योग्य बने फिर राजनीति करें, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों यहाँ पर option number A, students should be eligible before and then do politics, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये भी वही क्वेश्चन था, ठीक है। यहाँ पर हिंदी में एक वाक्य दे दिया गया है और बोला है कि इसका इंग्लिश में अनुवाद करना है, ठीक है। तो यहाँ पर दिया गया है स्वतंत्र भारत का संपूर्ण दायित्व आज विद्यार्थियों के ही हाथों में है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number C, the entire obligation of independent India is the hand of the students today, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी आप लोगों का यहाँ पर हिंदी में वाक्य दे दिया गया है, उसका अनुवाद करना है इंग्लिश में, ठीक है, ट्रांसलेट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का जो इसका राइट आंसर होगा, यहाँ पर दिया गया है, पहले वाक्य पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पर दिया गया है खेलों के आयोजन से खेल भावना का विकास होना स्वाभाविक ही है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा it is natural to develop sport spirit by organisation organising sports, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी ट्रांसलेट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर दिया गया है यदि सच्चे दिल से समाज के हित के लिए कार्य किया जाए तो समर्थन अवश्य मिलता है। तो इसका जो राइट आंसर था दोस्तों वो हो जाएगा आप लोगों का if true work is done for the benefit of the society then support is given. तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेट करना था। तो हिंदी वाक्य जो दिया गया था वो था उद्योग तथा व्यवसाय में स्पर्धा होना स्वाभाविक है। तो इसको इंग्लिश में जब कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों competition is industry and competition in industry and business is nature. Option number A इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो वाक्यांशों के लिए एक शब्द का विकल्प है, ठीक है। तो यहाँ पर वाक्य कौन सा दिया गया है, वाक्य दिया है जो थोड़ा जानता है उसको क्या कहते हैं, तो जो थोड़ा जानता है दोस्तों उसको बोलते हैं आप लोग अल्पज्ञ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, ठीक है, ये भी वही क्वेश्चन है, ठीक है। इस यहाँ पर एक वाक्य दे दिया है, उसके लिए एक शब्द ढूंढना है, ठीक है। तो वाक्य कौन सा है, तो यहाँ पर दिया गया है जो इस लोक की बात है, ठीक है, जो इस लोक की बात है उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं लौकिक। क्या कहते हैं, लौकिक। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन था निम्नलिखित प्रश्नों में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो रेखांकित शब्द के लिए उचित विकल्प है। मतलब यहाँ दिया है एक वाक्य, पिता ने बेटी की शादी में किसी भी प्रकार की कमी ना होने दी, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा सही हो जाएगा इसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो कमी है उसकी जगह पर क्या होना चाहिए कि मतलब सही हो।
तो इस क्वेश्चन में जो आप लोगों का हास दिया है, हस्त दिया है, पूर्ति दिया है, हास दिया है, ठीक है। तो ये दोस्तों आयोग के द्वारा इनवैलिड क्वेश्चन था, ठीक है, ये इनवैलिड क्वेश्चन कर दिया गया था, इसका आंसर जो है नहीं बताया गया था, इस क्वेश्चन को हटा दिया गया था, ठीक है। वैसे अगर आप लोगों को पता होगा तो इसको बताइएगा कमेंट में कि इसका कौन सा आंसर होगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, कौन सा शब्द ऐहिक शब्द का विलोम है? ऐहिक शब्द का जो विलोम है दोस्तों, भौतिक, सांसारिक या पारलौकिक या अहलौकिक। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पारलौकिक, ठीक है। ये विलोम है ऐहिक का, पारलौकिक, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द का सही समानार्थी शब्द वाला विकल्प है, व्याघ्र, शार्दुल, व्याल या सारंग, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी आयोग ने इनवैलिड घोषित कर दिया था, इसलिए इस क्वेश्चन को उसने हटा दिया था। ओके, तो अगर आप लोगों को पता होगा इसका आंसर तो बता दीजिएगा कौन सा आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द का तद्भव रूप है, मतलब इच्छु दिया है, इसका तद्भव रूप क्या होगा, ठीक है। तो इच्छु का क्या हो जाएगा यहाँ पर आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी ईख, ठीक है, ये आप लोगों का तद्भव हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो सर्वनाम के भेद का सही विकल्प है, जिसको हमने बुलाया था वह आया है, यह निश्चयवाचक है, संबंधवाचक या उत्तम पुरुष या निजवाचक है। तो यहाँ पर जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था वो था संबंधवाचक, ऑप्शन नंबर बी, जिसको हमने बुलाया था वह आया है, संबंधवाचक, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन था, इनमें से कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है, मतलब तीन ऐसे हैं जो भाव को दर्शा रहे होंगे और एक जो है वो भाव को नहीं दर्शा रहा होगा। तो यहाँ पर मनाही दिया है, विद्वता दिया है, सोना, खुशी, यहाँ पर मनाही, विद्वता और खुशी, ये तीनों जो है वो भाव को दर्शा रहे हैं, लेकिन सोना जो है ये भाव को दर्शा नहीं रहा है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सोना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो क्रिया के भेद वाला सही विकल्प है। दीपा ने गाय को चारा खिलाया, तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, तो नाम धा धातु, द्विकर्मक क्रिया, प्रेरणार्थक या कृदंत। तो दीपा ने गाय को चारा खिलाया, ये क्वेश्चन में वाक्य दिया गया है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा द्विकर्मक क्रिया है ये, दीपा ने गाय को चारा खिलाया, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। वैसे नेक्स्ट क्वेश्चन था कि इस प्रकार के विशेषण में दो प्राणियों, वस्तुओं इत्यादि के गुण, दोष अथवा विशेषता की तुलना कर एक दूसरे से बढ़ा चढ़ाकर बताया जाता है। तो यहाँ पर मूलावस्था था, चापलूसी करना, उत्तरावस्था या सार्वनामिक। तो यहाँ पर जो राइट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था उत्तरावस्था, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था, किस व्यंजन का उच्चारण स्थान तालव्य होता है, ठीक है, जो तालु से निकलता हो। तो यहाँ पर चार वर्ड दिए गए थे, ग, झ, न, म। तो यहाँ पर जो राइट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था ऑप्शन नंबर बी झ, ये तालव्य है, ठीक है, झ, आप बोल के देखिए झ, तो ये तालु में जो आप लोगों का तालु से ये निकलता है, तो तालव्य हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, नेक्स्ट क्वेश्चन था, बोली का क्षेत्र जब थोड़ा विकसित हो जाता है और उसमें साहित्य की रचना होने पर वह क्या बन जाता है, तो वो बन जाता है दोस्तों उपभाषा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, जिन ध्वनियों की गणना न स्वर में की जाती हो न व्यंजन में, उसे क्या कहते हैं? आगत, उष्म, अंतस्थ या अयोगवाह। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो हो जाएगा अयोगवाह। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था, स्वर तंत्रियों के आधार पर व्यंजनों को कितने वर्गों में बांटा गया है? एक, दो, तीन, चार। तो दो भागों में बांटा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। उसके बाद से नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, जिह्वा की नोक पर जब ऊपर की दांतों की पंक्ति के सामने वाले दांत के ऊपरी हिस्से के संपर्क में आकर वायु के प्रवाह को अवरुद्ध करती है, ऐसे उच्चारण स्थान को क्या कहा जाता है? दंत्य, मूर्धन्य, तालव्य या वत्सर्य। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था, वत्सर्य, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था आप लोगों का, इनमें से कौन सा कार्यकाल आदेश के मूल गुण नहीं है? अनौपचारिक, नापातुला, निवैयक्तिक और बाहर भीतरी बातें, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो दोस्तों वो था ऑप्शन नंबर डी, बाहर भीतरी बातें। ये जो है कार्यालय आदेश के मूल गुण नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, आयकर से माफ़ी एवं पूर्ण मुक्ति के लिए किस प्रार्थना पत्र, किसे प्रार्थना पत्र लिखेंगे? प्रशासन अधिकारी को, संपादक अधिकारी को, आयकर अधिकारी या संपादन अधिकारी को, किसे लिखेंगे? तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आयकर अधिकारी, ठीक है। आयकर अधिकारी को लिखते हैं आयकर से माफ़ी एवं पूर्ण मुक्ति के लिए प्रार्थना पत्र। ऑप्शन नंबर सी आयकर अधिकारी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, मुख्य बिजली के बल्बों के आर्डर को निरस्त्रीकरण की सूचना देते हुए किसे पत्र लिखेंगे? संबरक, बल्ब विभाग, उपलब्धता विभाग, अध्यक्ष महोदय। तो यहाँ पर किसको पत्र लिखते हैं? तो संबरक को लिखते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, कार्यालय आदेश किसके लिए निकाले गए आदेशों की सूचना है? मंत्रालय, संबंध विभाग, प्रभाग, अनुभव या सभी विकल्प सही है। तो ये भी क्वेश्चन जो था दोस्तों ये आयोग के द्वारा इनवैलिड घोषित कर दिया गया था, इसलिए इसको हटा दिया गया था, ठीक है। तो अगर आप लोगों को इसका आंसर पता हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, छोटे संबंधियों को पत्र में संबोधन क्या लिखेंगे? चिरंजीव, पूजनीय, परम पूज्य या हितैषी। तो छोटे संबंधियों को अगर पत्र हम लोग लिख रहे हैं तो उसमें संबोधन के रूप में क्या लिखते हैं? तो हम लोग लिखते हैं यहाँ पर चिरंजीव, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, चिरंजीव। उसके बाद से नेक्स्ट ये पैसेज वाले क्वेश्चन थे, ठीक है। यहाँ पर पैसेज दिए गए हैं, इसी पर आधारित क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए हैं और उसका आंसर बताना है। तो पैसेज को आप लोग पढ़ लीजिएगा पॉज करके, ठीक है। यहाँ पर इसको पढ़ लीजिए। उसके बाद से यहाँ पर थोड़ा पैसेज दिया गया है, ठीक है, उसी का, तो इसको भी पढ़ लीजिएगा पॉज करके। उसके बाद से यहाँ पर क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं। तो क्वेश्चन में दिया गया है, साहसी मनुष्य क्या उधार नहीं लेता, सपने, विचार, बुद्धि या अवसर। ओके, तो इसका जो राइट आंसर था दोस्तों वो था ऑप्शन नंबर ए, सपने, ठीक है। साहसी मनुष्य क्या उदाहरण नहीं लेता है? तो सपने उदाहरण नहीं लेता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, इस क्वेश्चन का। उसके बाद से नेक्स्ट था, साहसी मनुष्य किसके समान है? भैंस, भेड़, सिंह, जानवर। जो साहसी मनुष्य होते हैं दोस्तों वो किसके समान होते हैं? तो वो सिंह के समान होते हैं, मतलब कि शेर के समान होते हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट था, दुनिया की परवाह किए बिना जीने वाले व्यक्ति से किसको प्रकाश मिलता है? दुनिया को, समाज को, मनुष्यता को या आम आदमी को? तो यहाँ पर जो राइट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था मनुष्यता को। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का, ठीक है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, आप लोगों का इसी पैसेज पर आधारित लेखक ने कैसे जीवन को महान बताया, विवेकशील जीवन को, कमजोरी की, स्वावलंबन पूर्ण हिम्मत की। ठीक है, कैसे जीवन को महान बताया है, तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था हिम्मत की, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का नेक्स्ट क्वेश्चन था इसी पैसेज पर बेस्ड, इनमें से कौन सा व्यवहारिक शब्द के लिए पर्यायवाची शब्द नहीं है? व्यवहारशील, आदर्शवादी और व्यवहार में लाए लाने की योग्य, व्यवहार कुशल। तो यहाँ पर जो राइट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था दोस्तों आदर्शवादी, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट था, इनमें से कौन सी देवनागरी लिपि की वर्ण ध्वनि नहीं है? ग्रीवा ध्वनि, मूर्धा ध्वनि, कंठ ध्वनि या दंत्योष्ठ ध्वनि। तो इसका जो राइट आंसर था वो था ग्रीवा ध्वनि, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन था, हिम्मत रंगिनी किसका काव्य संग्रह है? दिनकर, राजकुमार वर्मा, माखनलाल चतुर्वेदी, भगवत भगवती चरण वर्मा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था option number C Makhanlal Chaturvedi. Okay, Himmat Rangini जो है ये किसका काव्य संग्रह है? माखनलाल चतुर्वेदी का। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, आधुनिक ढंग से पहला एकांकी किसे माना जाता है? बादल की मृत्यु, एक घूंट, कारवां या भोर का तारा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर था दोस्तों इस क्वेश्चन का वो था बादल की मृत्यु। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन था, केशव दास द्वारा रचित आध्यात्मिक ग्रंथ का क्या नाम नाम क्या था? रामचंद्रिका, विज्ञान गीता, कवि प्रिया, रसिका प्रिया। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था विज्ञान गीता, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, हिंदी साहित्य का आधुनिक काल सामान्यतया कब से माना जाता है? अठारह सौ पचास ईस्वी से, सत्रह सौ ईस्वी से, सत्रह सौ पचास ईस्वी से या उन्नीस सौ ईस्वी से। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था अठारह सौ पचास ईस्वी से माना जाता है हिंदी साहित्य का आधुनिक काल। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो लास्ट क्वेश्चन था हिंदी से वो था, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो शुद्ध वाक्य का सबसे अच्छा विकल्प है। अब इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर चार ऑप्शन थे, दो लड़के इधर आ रहे हैं, पहला दो लड़का इधर आ रहे हैं, ये तो गलत हो जाएगा, दो लड़के इधर आ रहे हैं, दो लड़का इधर आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर था दोस्तों वो था आप लोगों का दो लड़के इधर आ रहे हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल राइट आंसर था, बाकी ये तीनों जो थे वो गलत थे। ठीक है, तो हिंदी से हमने 50 क्वेश्चन को कंप्लीट किए। ठीक है, अब चलिए जीके सेक्शन से जो 50 क्वेश्चन आए हुए थे उसको देख लेते हैं। तो ये रहा दोस्तों आप लोगों का जीके सेक्शन से 50 क्वेश्चन, चलिए एक एक करके देखते हैं। तो पहला था, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश की किस शहर में लकड़ी से बने तालवाद्य ढोलक बनाने की 300 छोटी इकाइयाँ हैं? अमरोहा, जौनपुर, बुंदेलशहर, हरदोई। तो कहाँ पर है दोस्तों? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का अमरोहा, ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट था, बदायूं अपनी जरी जरदोजी उत्पादों के लिए प्रसिद्ध है। यह काम मुख्य रूप से बदायूं, बिशौली और दातागंज तहसील में किया जाता है। लगभग 35% परिवार उस उद्योग में लगे हुए हैं। स्थानीय रूप में से इस काम को डैश भी कहा जाता है, फद्दी, तंजोरी, कलमकारी या कारचोबी। तो इसका जो राइट आंसर था दोस्तों वो था यहाँ पर कारचोबी, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, वाराणसी के शास्त्रीय हिंदुस्तानी गायक का नाम बताएं जिन्हें प्रसिद्ध सारंगी वादक सियाजी मिश्रा ने गोद लिया था। तो सिद्धेश्वरी देवी, गिरिजा देवी, गंगूबाई हंगल, सुब्रा गुहा। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था Siddheshwari Devi. Option number A बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट था जिला मुख्यालय बलिया शहर महर्षि डैश का जन्म स्थान और कर्म स्थान माना जाता है। तो यहाँ पर कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, अगस्त्य या भरद्वाज या भृगु या गौतम। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था ऑप्शन नंबर सी भृगु। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था आगरा घराने के उस्ताद विलायत हुसैन खान ने डैश उपनाम से कई रागों में बंदिशों की रचना की, प्रेमदास, प्राणपिया, सबरंग, दर्पण। तो यहाँ पर डैश की जगह पर कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो यहाँ पर दोस्तों जो प्राणपिया है ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। प्राणपिया उपनाम से कई रागों में बंदिशों की रचना की है। ठीक है, उसके बाद से जो नेक्स्ट क्वेश्चन था उसके बाद से नेक्स्ट था कानपुर में स्थित कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय का नाम किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर रखा गया है? तो ये रखा गया है चंद्रशेखर आज़ाद के नाम पर। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट था रूमी दरवाज़ा उत्तर प्रदेश के डैश शहर में स्थित है, लखनऊ, आगरा, फतेहपुर सीकरी, अलीगढ़। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था लखनऊ, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट अठारह सौ छप्पन के सिपाही विद्रोह में सिपाहियों को किस कंपनी द्वारा बनाए गए कारतूसों पर आपत्ति थी? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा एनफील्ड रॉयल। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था खुदीराम बोस को ब्रिटिश न्यायाधीश मजिस्ट्रेट डैश की हत्या के प्रयास के लिए फांसी दी गई थी। तो किसके हत्या के प्रयास के लिए इनको फांसी दी गई थी? तो खुदी ये यहाँ पर खुदीराम बोस जो हैं इनको फांसी दी गई थी किंग्सफोर्ड के हत्या के प्रयास के लिए। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट था संविधान सभा की अल्पसंख्यकों की उप समिति के अध्यक्ष का नाम बताएं। तो यहाँ पर दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा H C Mukherjee. Option number C इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था अठारह सौ बानवे में राम मोहन राय ने एक नई धार्मिक संस्था की स्थापना की जिसे डैश सभा कहा जाता था, जिसे बाद में ब्रह्म समाज के नाम से भी जाना गया। तो इसका जो राइट आंसर था दोस्तों वो था आत्मीय सभा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था स्वामी विवेकानंद द्वारा अठारह सौ सत्तानवे में डैश, ठीक है, यहाँ डैश की जगह पर क्या रहेगा? तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा रामकृष्ण मिशन की स्थापना हुई थी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था सत्रह सौ पंचानवे और अठारह सौ चार के बंगाल विनिमय अधिनियमों ने डैश घोषित किया। ठीक है, तो यहाँ पर जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कन्या हत्या को अवैध। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। ओके, नेक्स्ट था बक्सर के युद्ध के बाद डैश के नवाब ने इलाहाबाद और कोरा को मुगल सम्राट को सौंप दिया जो ब्रिटिश सैनिकों के संरक्षण के अंतर्गत आया था। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था अवध। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था मैकमोहन रेखा चीन के तिब्बती क्षेत्र और भारत के उत्तर पूर्व क्षेत्र के बीच की सीमा रेखा जिसे ब्रिटिश औपनिवेशिक प्रशासन हेनरी मैकमोहन ने 1914 में डैश संधि पत्र में प्रस्तावित किया था। तो ये शिमला संधि पत्र में प्रस्तावित किया गया था। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था 18 फरवरी 1930 को हुई चिट्टग्राम शस्त्रागार छापे की घटना का नेतृत्व डैश ने किया था, जिसमें क्रांतिकारियों ने डमपारा में स्थित पुलिस शस्त्रागार पर कब्जा कर लिया था। ठीक है, तो किसके नेतृत्व में किया गया था? तो ये किया गया था दोस्तों आप लोगों का गणेश घोष के नेतृत्व में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारत की समुद्री सीमा तटीय किनारे से डैश दूरी पर समुद्र में फैली हुई है। तो ये बारह समुद्री मील इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बारह समुद्री मील, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, डैश चोटी साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान पालक्काड़ में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अंगिंडा। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, कौन सी नदी पश्चिमी तटीय मैदानों में प्रवेश करने से पहले 275 मीटर ऊंची चट्टान से गिरती है और गरसोप्पा जलप्रपात बनाती है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा शरावती। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, किस राज्य की स्थापित बिजली उत्पादन क्षमता सबसे अधिक है? गुजरात, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, किस रेडियोधर्मी तत्व के विश्व में सबसे बड़े भंडार भारत में पाए जाते हैं? यूरेनियम, रेडियम, प्लूटोनियम या थोरियम। तो यहाँ पर थोरियम का जो भंडार है वो भारत में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। तो यहाँ पर option number D right answer था इस क्वेश्चन का। ठीक है, उसके बाद से नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारत में कौन सा आदिवासी समुदाय अधिकतर उदयपुर के में सिरोही की अरावली पर्वतमाला में पाया जाता है? गोंड, कोंडव या भील या टोटो। तो यहाँ पर जो राइट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था भील, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट उसके बाद से नेक्स्ट था, डैश भाषा चीनी तिब्बत भाषा परिवार से है। ठीक है, तो यहाँ पर डैश की जगह पर क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था दिमासा, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, निम्नलिखित में से कौन सा देश आंशिक या पूर्ण रूप से सहारा रेगिस्तान में नहीं आता है? अल्जीरिया, लीबिया, नाइजीरिया या मिस्र। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था ऑप्शन नंबर सी नाइजीरिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन था, माउंट किलिमंजारो डैश में स्थित एक निष्क्रिय ज्वालामुखी है। तो कौन सा निष्क्रिय ज्वालामुखी है? तो यहाँ पर जो तंजानिया है, ये तंजानिया में स्थित जो है माउंट किलिमंजारो जो ज्वालामुखी है ये एक निष्क्रिय ज्वालामुखी है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन था, 76 ग्राम पंचायत तंत्र के तीन स्तर होते हैं, ब्लॉक स्तर पर डैश होता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था ऑप्शन नंबर बी पंचायत समिति स्तर पर होता है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, किस समिति के कार्य ने पूरे देश में पंचायती राज संस्थाओं के प्रारंभ के लिए मंच स्थापित किया है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था बलवंत राय मेहता समिति। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, किस कार्यक्रम के तहत प्रत्येक संसद सदस्य 2019 तक तीन गांवों में भौतिक और संस्थागत बुनियादी ढांचे का विकास करने की जिम्मेदारी लेगा? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था ऑप्शन नंबर बी डी सांसद आदर्श ग्राम योजना। ठीक है, नेक्स्ट था, एक राजनीतिक दल राष्ट्रीय पार्टी के रूप में मान्यता प्राप्त करने योग्य होगा यदि वह लोकसभा में कम से कम डैश जीतता है और ये सदस्य कम से कम तीन विभिन्न राज्यों से चुने जाते हैं। तो यहाँ पर कितनी सीटें हो जाएंगी? तो यहाँ पर जो राइट आंसर इस क्वेश्चन का था वो था ग्यारह सीटें। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, लोकसभा या विधानसभा चुनाव में खड़े होने के लिए उम्मीदवार की आयु कम से कम कितनी वर्ष होनी चाहिए? ये क्वेश्चन में पूछा गया था। तो यहाँ पर कितनी होनी चाहिए कम से कम? तो 25 वर्ष होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, वर्तमान में डैश लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र है, इस संख्या में उन्नीस सौ इकहत्तर में कई कोई परिवर्तन नहीं हुआ। तो यहाँ पर दोस्तों वर्तमान में कितनी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र हैं? तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए पाँच सौ तिरालीस, ठीक है। उसके बाद से नेक्स्ट था, डैश मंदिर एलोरा महाराष्ट्र में स्थित एक प्राचीन हिंदू मंदिर है जो चट्टानों को काट कर बनाए गए सबसे बड़े मंदिरों में से एक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था कैलाश, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था।
उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था 2001 और 2011 की जनगणना के बीच भारत की जनसंख्या में कितने परसेंट की वृद्धि हुई थी, ये क्वेश्चन में पूछा था। तो इसका जो राइट आंसर था सत्रह पॉइंट सत्तर परसेंट की वृद्धि हुई थी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, नवंबर 2018 के अंत तक भारत का राजकोषीय घाटा डैश रहा है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था रुपये सेवन पॉइंट सत्रह लाख करोड़, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, इक्विटी शेयर कैपिटल से निश्चित ब्याज दहन निधि के अनुपात को डैश कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? तो पूंजी लाभ अनुपात कहा जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, मूल लेखांकन समीकरण डैश है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो था दोस्तों ये आयोग के द्वारा इनवैलिड घोषित था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हटा दिया गया था, ओके। तो नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, 2019 के अंतरिम बजट में कृषि आय सहायता योजना पीएम किसान सम्मान निधि की घोषणा की गई। इस योजना के तहत केंद्र सरकार प्रतिवर्ष छोटे और सीमांत किसान को डैश देगी, दस हज़ार, छः हज़ार, चौदह हज़ार या अट्ठारह हज़ार। तो क्या इस क्वेश्चन का कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा छः हज़ार, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से नेक्स्ट था, जलवायु और सतत विकास के लिए अफ्रीका केंद्र का उद्घाटन डैश ने किया था। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था option number A Giuseppe Conte, Italy के प्रधानमंत्री। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, सलीम जुरा बिश्वली को डैश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया था। उन्होंने सोलह दिसंबर दो हज़ार अठारह को कार्यभार संभाला। तो कहाँ की ये है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था जॉर्जिया। तो ये जॉर्जिया की थी। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था, ठीक है। उसके बाद से नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, उस भारतीय गेंदबाज का नाम बताएं जो एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों में सौ विकेट वाला सबसे तेज भारतीय बन गया। तो कौन था? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों Mohammed Shami, option number C इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, जनवरी 2019 में यह घोषणा की गई कि डैश शब्द को ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी द्वारा वर्ष 2018 के हिंदी शब्द रूप में चुना गया। बेटी बचाओ, स्वच्छ भारत, नारी शक्ति या जन धन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों नारी शक्ति, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था।
नेक्स्ट 2019-20 में विपणन के लिए गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य डैश प्रति क्विंटल है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था आप लोगों का यहाँ पर एक हज़ार आठ सौ चालीस रुपये, ठीक है, प्रति क्विंटल। नेक्स्ट था केरल के चावल की उस किस्म का नाम बताएं जिसे जीआई टैग मतलब भौगोलिक उपदर्शन टैग मिला है, तो गौतमी, सेसु, नवारा या जगन्नाथ। तो यहाँ पर जो राइट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था ऑप्शन नंबर बी नवारा, ठीक है। नेक्स्ट था भारत के किस संस्थान की चाय की पंजीकृत जीआई टैग टैग मिला है, तो केरल, असम, उत्तराखंड, दार्जिलिंग। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था Darjeeling. Okay, option number D बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था डैश किसी भी दिए गए समय पर नेटवर्क पर प्रेषित किए जा सकने वाले डेटा की मात्रा का माप है कैश, कैलिबर, बैज या बैंडविड्थ। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था बैंडविड्थ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था किसी बहुकार्यन तंत्र में डैश रैम की एक निश्चित मात्रा है जिसे अस्थायी धारण क्षेत्र के रूप में आवंटित किया जाता है ताकि सीपीयू किसी विशेष उपकरण में डेटा स्थानांतरित करने में पहले डेटा में प्राकलन कर सके। तो इसका जो राइट आंसर था दोस्तों वो था यहाँ पर बफर। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट था किस प्रकार की फाइल का एक्सटेंशन बैट होता है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था PC batch file, option number D. Next था उस स्थान का नाम बताएं जहां बौद्धों की मान्यता के अनुसार गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के बाद परिनिर्वाण प्राप्त किया, कौशाम्बी, कुशीनगर, बदायूं या चित्रकूट। तो वैसे ये बहुत सिंपल क्वेश्चन था, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों आप लोगों को पता होगा कुशीनगर, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था उत्तर प्रदेश का कौन सा लोक संगीत जीवन चक्र के रंग पटल का हिस्सा है जो बच्चे के जन्म के अवसर पर मनाने के लिए गाया जाता है, तो ये गाया जाता है दोस्तों सोहर, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। उसके बाद से जीके सेक्शन से जो लास्ट क्वेश्चन था वो था उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में मुख्य रूप से उगाई जाने वाली सुगंधित चावल की किस्म का नाम बताएं, रोजमट्टा, सोना मसूरी और तृप्ति या काला नमक। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था काला नमक, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट है। तो यहाँ पर दोस्तों जीके सेक्शन से 50 क्वेश्चन जो थे वो उसको मैंने सॉल्व करवाया, ठीक है। और बचे जो हंड्रेड क्वेश्चन है जिसमें 50 क्वेश्चन आप लोगों के रीजनिंग के हैं और 50 क्वेश्चन जीएस मैथ से हैं, ठीक है, उसको मैं अगले वीडियो में सॉल्व करवाऊंगा क्योंकि उसको सॉल्व करवाना पड़ेगा रीजनिंग को और मैथ को, ठीक है। तो इसलिए इस पर सॉल्व करवाऊंगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा इस वीडियो में, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं रोकते हैं, ठीक है। अगले पार्ट में हम लोग पचास रीजनिंग से और पचास मैथ और जीएस से जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व करेंगे। तो अगर आप लोग इस क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ लेना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं description बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप लोग जाके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो, ठीक। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पार्ट में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।